हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे Phenylketonuria के बारे में। ये एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। एक और ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर्स हम पढ़ चुके हैं, सिकल सेल अनीमिया। वीडियो जो है आई बटन में मिल जाएगी, वो देख लेना। क्या होता है Phenylketonuria में? बेसिकली हमारे यूरिन के अंदर फिनाइल कीटोन बॉडीज जो हैं वो प्रेजेंट हो जाती हैं, तो कंडीशन बन जाती है Phenylketonuria. एग्जाम्पल बनता है बच्चे ये प्लियोट्रॉपिक जीन का। क्या होता है प्लियोट्रॉपिक जीन? एक ऐसा जीन जो एक से ज़्यादा करेक्टर्स को क्या करता हो, कंट्रोल करता हो। तो देखते हैं क्या होता है Phenylketonuria में। बेसिकली एक अमीनो एसिड है जिसका नाम है phenylalanine, और ये अमीनो एसिड कुछ ऐसा नजर आता है। याद करने का तरीका सिंपल है। ये एक अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर, यहाँ पे होगा आर ग्रुप। अगर ये आर ग्रुप है तो सी एच थ्री, तो ये बन जाता है एलेनिन। और मैं एलेनिन पे एक हाइड्रोजन हटाकर लगा दूं अगर फिनाइल ग्रुप, तो ये बन जाएगा phenylalanine. So this is basically phenylalanine. इस phenylalanine की खासियत ये है कि ये एक असेंशियल अमीनो एसिड है। So what are essential amino acids? Essential amino acid वो अमीनो एसिड होते हैं जो हमें डाइट के थ्रू लेने होते हैं, हमारी बॉडी उन्हें खुद नहीं बना सकती। और non essential category of amino acids वो होती है जिसके अंदर हमारी बॉडी खुद अमीनो एसिड बना सकती है। तो यहाँ पे आपको ये भी समझ में आएगा कि असेंशियल अमीनो एसिड से ही नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड बनते हैं। सो, होता क्या है इस phenylalanine के साथ में, यहाँ पे हमारे एक एंजाइम काम में आता है जिसका नाम है हाइड्रोक्सी लेज एंजाइम। क्या करता है ये एंजाइम? ये एंजाइम करता है OH का एडिशन। क्योंकि ये phenylalanine पे काम करेगा तो हम इस एंजाइम का पूरा नाम लिख सकते हैं phenylalanine hydroxylase, और ये इस phenylalanine की शक्ल ही बदल देगा। तो मैं फिर से phenylalanine बनाता हूं, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे सी एच टू, ये फिनाइल ग्रुप अटैच हो रखा है, और बेसिकली ये OH का यहाँ पे एंजाइम यानी phenylalanine hydroxylase OH का क्या कर देगा एडिशन, और वो OH ऐड होगा इस लोकेशन पे। और जैसे ही ये OH ऐड होगा, अब ये बन जाता है एक नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड जिसका नाम है tyrosine.
अब tyrosine के मल्टी फंक्शंस हैं। tyrosine हमारी बॉडी में बहुत जगह काम में आता है। tyrosine जो है वो थायरॉक्सिन हार्मोन बनाने के काम में आता है। इसके अलावा tyrosine जो है वो मेलानिन यानी जो पिगमेंट होता है, मेलानिन पिगमेंट, उसे बनाने के काम में आता है। और भी बहुत सारे एंजाइम्स को बनाने में ये काम में आता है। तो अगर tyrosine नहीं होगा तो थायरॉक्सिन नहीं बन पाएगा प्रॉपरली, मेलानिन पिगमेंट नहीं बन पाएगा, कुछ एंजाइम्स और हार्मोन्स जो हैं वो नहीं बन पाएगा। एक और न्यूरोट्रांसमीटर जो उसका नाम है डोपामिन, वो बनाने में भी tyrosine जो है काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो इस कंडीशन के अंदर क्या है, ये तो नॉर्मल बात है कि देखो phenylalanine से जो कि एसेंशियल अमीनो एसिड है, हमारी बॉडी ने tyrosine जो कि एक नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है वो बना दिया, जी बिल्कुल नॉर्मल बात है, बनता रहता है। तो इसमें खास क्या है? इसमें खास ये है कि phenylalanine hydroxylase ये रिएक्शन करवाता है। अब अगर ये एक enzyme है तो पक्का ये किसी ना किसी जीन के थ्रू आ रहा होगा। अगर इस जीन में डिफेक्ट आ जाए तो ये enzyme नहीं आएगा, और अगर enzyme नहीं आएगा तो दो घटनाएं घटेंगी। पहली बात कि tyrosine नहीं बनेगा, दूसरी बात phenylalanine की जो कंसंट्रेशन है बॉडी के अंदर, जो नंबर है, जो अमाउंट है, वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। इसी वजह से phenylalanine जो है हमारे ब्लड में ज्यादा अमाउंट में हो जाएगा। अब ये जो ब्लड है ये पहुंचेगा लीवर के पास। बेसिकली हो क्या रहा है कि लीवर के पास में बहुत सारी अमाउंट में phenylalanine जा रहा है। अब लीवर क्या करता है, एक प्रोसेस करता है डीएमिनेशन। What is deamination? देखो भाई, अमीनो एसिड के ऊपर अमीन ग्रुप होता है, यानी ये वाला, इसे हटाया जाता है, ये अमीनो एसिड, इसे, इस ग्रुप को, अमीन ग्रुप को हटाया जाता है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डीएमिनेशन। जो ये पीछे बच जाता है ये कन्वर्ट हो जाएगा कीटोन बॉडीज में, और ये कीटोन बॉडीज कहाँ पे हैं, हमारे ब्लड के अंदर है। जब ये कीटोन बॉडीज से भरा हुआ ब्लड पहुंचेगा हमारी किडनी के पास, तो किडनी क्या करेगी, इस एक्सेसिव कीटोन बॉडीज को बॉडी से बाहर निकालने के लिए यूरिन में इसे सिक्रीट कर देगी, और हमारे यूरिन के अंदर हमें बहुत सारी कीटोन बॉडीज देखने को मिलेंगी।
अब ये कीटोन बॉडीज phenylalanine की वजह से बन रही हैं, इस वजह से इस पर्टिकुलर कंडीशन को हम बोल देते हैं Phenylketonuria, या फिनाइल कीटोन बॉडीज की वजह से यूरिन में जो कीटोन बॉडीज हैं तो हम उन्हें बोल देते हैं Phenylketonuria. सो बेसिकली ये हो गई कंडीशन का नाम। इसके अलावा भी ये जो phenylalanine है वो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशंस में चेंज हो जाता है और ब्रेन के अंदर भी जाकर क्या होना शुरू हो जाता है, जमा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं, एक्टिविटीज़ जो है नॉर्मल इंसान वो नहीं कर पाता। इस कीटोन वाला ये जो पॉइंट है इससे आपको दो तीन बातें और समझनी है। जैसे जब भी बॉडी के अंदर प्रोटीन टूटता है तो भी एक्सेसिव कीटोन बॉडीज यूरिन के अंदर देखने को मिलती हैं। इसी से पता चलता है कि बॉडी जो है वो प्रोटीन का डाइजेशन कर रही है। इसे कीटोसिस भी बोलते हैं। अगर कोई अनशन वगैरह पे बैठा है, भाई खाना नहीं खा रहा है, तो कैसे पता चलेगा गवर्नमेंट को? तो गवर्नमेंट उनका यूरिन टेस्ट करवाएगी, ब्लड टेस्ट करवाएगी। अगर ब्लड में enough amount of ketone bodies मिलेंगी तो जाहिर सी बात है कि वो पर्सन जो है वो सही में भाई वो पीछे से जाकर कुछ खा नहीं रहा। और ये जो कीटोन बॉडीज़ होती हैं very very harmful to our body. Ketone bodies are harmful to our body. तो यहाँ पे Phenylketonuria में बस इतना ही। अब स्क्रीन पे आएगा आपके सामने एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि सिकल सेल एनीमिया का है, उसे अटेम्प्ट करिए, उसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए, और अगर वो ना हो तो सिकल सेल एनीमिया वाली वीडियो जाके देखिए। Thank you so much. Questions का आंसर ज़रूर कमेंट में ईमानदारी से देना है ताकि मुझे पता चले कि कितने बच्चे प्रॉपरली अटेम्प्ट कर रहे हैं। अब से हम ट्राई करेंगे कि हर वीडियो में हम रेलेवेंट क्वेश्चंस को भी ऐड करें, उन्हें सॉल्व करने का तरीका भी सिखाएं, अप्रोच बताएं। Thank you so much. Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए।